नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Rajasthan. मैं हूं अम्बेश श्रीवास्तव और ये 8PM Show:Raje. Rajasthan में सात सीटों के को लेकर होने वाले उपचुनाव का जो संग्राम है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। BJP एक तरीके से कहें तो अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है इन सातों सीटों पर जीत के लिए। वो बात अलग है कि उनके खाते की एक ही सीट थी सलूम्बर की, लेकिन BJP चाहती है कि वो अपने जो एक मिथक है उपचुनाव में हार का वो तोड़ सके, जो उसका दस सालों का है कि भाई उनको उपचुनाव में जो जीत नहीं मिल पा रही तो उसको उस मिथक को उस तरीके से तोड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर जीत दर्ज करें। तो उसके लिए उन्होंने अपना जी जान जो है BJP की तरफ से झोंक रखी है। लेकिन चर्चा है वसुंधरा नाम, vasundhara raje के नाम को लेकर। vasundhara raje सिंधिया दो बार की पूर्व सीएम, विधानसभा में किस तरीके से उनके साथ आ, कहा जाता है कि भाई उनको साइडलाइन रखा गया, लोकसभा में साइडलाइन रखा गया, अब उनको साइडलाइन रखा गया, वो साइडलाइन रखा गया या वो साइडलाइन खुद हैं, अब इसी बात को लेकर चर्चा है। राधा मोहन दास अग्रवाल जो कि प्रभारी हैं Rajasthan BJP के, वो आ, कल जयपुर पहुंचे, मतलब Rajasthan पहुंचे अब उपचुनाव की तैयारियों को देखने के लिए। तो उनसे पत्रकारों ने सवाल कर लिया कि भाई वसुंधरा जी क्यों नहीं नजर आ रही हैं, तो उन्होंने कहा कि भाई वसुंधरा जी हमारी सीनियर लीडर हैं, हम उनके देखरेख में सारी चीज़ें कर रहे हैं, अब वो प्रचार में कहाँ क्या ज़रूरत होगी वो देखा जाएगा। अब देखिए बहुत कम समय बचा है, आज आठ तारीख हो गई है, तेरह तारीख को वोटिंग है, उससे अड़तालीस घंटे पहले जो है चुनाव प्रचार बंद हो जाएगा, यानी दो से तीन, तीन दिन आपके पास बचे चुनाव प्रचार के लिए। तो vasundhara raje एक तरीके से साइडलाइन है या फिर वो खुद एक्टिव नहीं है। उसके अलावा प्रताप सिंह खचरियावास जो कि पूर्व मंत्री हैं, गहलोत सरकार में मंत्री रह चुके हैं, कांग्रेस से कद्दावर नेता रहे हैं, उन्होंने भी एक हमला बोला है। वो बोला है राजेंद्र सिंह Rathore और सतीश, सतीश Poonia को लेकर, क्योंकि अब देखिए सतीश Poonia और राजेंद्र सिंह Rathore बड़ी जिम्मेदारी के साथ हरियाणा गए थे और बड़ी जीत दिलाई थी, जिस, जिस जीत का श्रेय भी उन्हें दिया जा रहा था, लेकिन Rajasthan के इन सात सीटों के चुनाव के लिए उनको कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि उनको भी साइडलाइन रखा गया है। ऐसे उनको चुनाव प्रचार के लिए आज सतीश Poonia खींवसर पहुंचे हैं, अब वो कितनी बड़ी भूमिका निभा पाएंगे BJP की जीत में देखना होगा। आ, लेकिन वो जिस तरीके से जो उनका एक ऑरा है सतीश Poonia और राजेंद्र सिंह Rathore का बनाया गया कि भाई हरियाणा में उन्होंने ज़बरदस्त जीत दिलाई, वो इस उपचुनाव में Rajasthan में उनका नहीं नजर आ रहा है। तो अब vasundhara raje, सतीश Poonia, राजेंद्र सिंह Rathore, क्या ये लोग जो है वो मार्गदर्शक मंडल की ओर जा रहे हैं, क्या कुछ कहानी है? देखिए BJP के सभी नेता आज आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, बीच में vasundhara raje हैं। अब वो खैर सेंटर ऑफ स्टोरी विधानसभा चुनाव से पहले भी रही हैं, चुनाव में भी रही हैं और हमेशा ही रहती हैं। जब भी Rajasthan में अगर राजनीति की बात होगी, फिर चाहे वो कांग्रेस की हो चाहे BJP को हो, तो कहीं ना कहीं एक वो नाम जो है वो बीच में सेंटर में vasundhara raje आ ही जाती हैं। तो अब इन्हीं सब बातों पे चर्चा करेंगे, क्या vasundhara raje मार्गदर्शक मंडल की ओर जा रही हैं, क्या कुछ सतीश Poonia और राजेंद्र सिंह Rathore का है? तो उससे पहले चलें अपने senior executive Pushkar Chauhan sir के पास। उससे पहले आपको मैं प्रताप सिंह खचरियावास जो कि कांग्रेस के नेता हैं उनका बयान सुनवा देता हूं, उसके बाद कुछ एक सवाल हैं वो फटाफट उस पर नजर डालेंगे और फिर उन सवालों के जवाब लेंगे। तो पहले सुनिए प्रताप सिंह खचरियावास को।
तो, तो ध्यान रखो, राजेंद्र Rathore और सतीश Poonia ने बांधो लाके सांकड़ के मतलब काई जमानो आ गयो। काल तक जिका लोग सरकार ने पावर में लियाबा ने BJP ने पावर में लियाबा ने जान लड़ा मिली, आज जिका राज में है वे तो खटाई को नहीं, यही तो लड़ रही है। अब आकी दशा इतनी खराब कर दी BJP वाला, ये खटे जावेला खटे नहीं जावेला, वो भी अब BJP वाला तय करेला तो यूं ज्यादा बुरा दिन को नहीं आ सके और वो ठीक को नहीं हो रही हो, इस BJP में नुकसान हो सके। इधर उधर भी BJP हार के डर से इस तरह से कर रही है, लेकिन उल्टा भी पड़ सकता है दाव।
तो चलिए सुना आपने प्रताप सिंह खचरियावास को, राजेंद्र सिंह Rathore और सतीश Poonia पे उन्होंने किस तरीके से जिक्र किया। अब सीधे चलते हैं सवालों पर। तो पहला सवाल फटाफट कि भाई क्या vasundhara raje उपचुनाव से दूर क्यों हैं? क्या BJP की इसमें कोई रणनीति है? आ, क्या कुछ वजह है भाई vasundhara raje की दूरी की? पहला सवाल। दूसरा कि राजेंद्र सिंह Rathore और सतीश Poonia भी उपचुनाव में एक्टिव नहीं दिखना क्या BJP को भारी पड़ सकता है? अब ठीक है, आज जरूर पहुंचे हैं, खींवसर पहुंचे हैं, खींवसर बड़ा दांव है, हनुमान बेनीवाल वहां पे जोर शोर से लगे हुए हैं। अब ऐसे में सतीश Poonia क्या कुछ वहां पे दमखम दिखा पाएंगे वो समझेंगे सर से, क्योंकि सतीश Poonia के लिहाज से वो कितनी बड़ी सीट है वो भी समझेंगे, वो भी जाट हैं, वो भी जाट हैं। और एक सवाल ये कि भाई स्टार प्रचारक और डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा भी क्यों है प्रचार से दूर? अब प्रेमचंद बैरवा देखिए जब विदेश यात्रा पर गए थे उसके बाद जब लौट के आए तो काफ़ी कुछ सियासत हुई, उनके बेटे की एक रील वायरल हुई, उस पर काफ़ी कुछ विवाद हुआ, तो उसके बाद से लगातार वो जो है सक मतलब इधर कम दिखाई पड़ रहे हैं कैमरे के सामने और इस चुनाव में भी उनकी सक्रियता कम नजर आ रही है। और आखिरी, क्या BJP सीनियर और अनुभवी नेताओं को साइडलाइन कर खतरा मोल तो नहीं ले रही है इस उपचुनाव में? आ, अब क्या कुछ फर्क पड़ेगा? देखिए एक आरोप ये लगा था कि भाई vasundhara raje का आपने लोकसभा में इस्तेमाल नहीं किया, ये बात कई उम्मीदवारों ने स्वीकार करी लोकसभा चुनाव में कि अगर vasundhara जी हमारे यहाँ प्रचार करने आती तो हमारी जीत हो जाती। तो ये बहुत सारे सवाल हैं, तो चलिए अब सीधे चलते हैं अपने senior executive producer Pushkar Chauhan sir के पास और जानते नहीं सवालों के जवाब। जी सर।
देखिए, एक जो स्टार प्रचारकों की लिस्ट होती है वो इसलिए पार्टी जारी करती है कि ये हमारे सबसे इस चुनाव में जिस जगह के लिए होती वहाँ ये प्रभावी लोग हैं, इनका प्रभाव रहेगा, इनकी बात सुनेगी जनता जब ये रैली करेंगे या रोड शो करेंगे, उमड़ेगा।
जी सर।
लेकिन आप जिस तरीके से देखिए, आपने जो जो नाम लिए, ये स्टार प्रचारकों की सूची में है, लेकिन ये आपको दिखाई नहीं दिए दे रहे हैं कहीं।
जी सर।
सातों सीटों पे तो प्रचार करते नहीं दिखाई दे रहे ना।
नहीं, वो भी सर अभी पहुंचा है, आज आठ तारीख हो गई है।
आठ तारीख हुई। प्रेमचंद बैरवा जी की बात करी, वो अभी तक आए नहीं और बिल्कुल नोन रीजंस हैं कि अगर वो एक्टिव होंगे तो फिर विपक्ष को हथियार मिलेगा। कई तरह के आरोप सोशल मीडिया ने पिछले दो महीने में देखे ही हैं, तो भाजपा ने उनको तो टेक्निकली शांत करवाया है।
हाँ। जी।
लेकिन जो आपने बड़ा सवाल पूछा कि क्या मार्गदर्शक मंडल की ओर हैं अब राजे, तो है तो वही, लेकिन मैं कहता हूं अगर मार्गदर्शक मंडल में भी रखिए ना, तो उनसे जो अभी आप जब अपना वक्तव्य बोल रहे थे तो उसमें आपने एक बढ़िया बात बोली कि राजनीति पे बात करनी Rajasthan की, तो आप कम से कम ऐसा नहीं हो सकता कि चाहे इस एरा की बात करें, शेखावत एरा की बात करें, गहलोत एरा की बात करें या किसी की बात करें, वो आप ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप वसुंधरा को साइडलाइन करें।
जी सर। पिछले तीस सालों की Rajasthan की सियासत।
तीस सालों से आप बात करिए या मैं तो vasundhara raje अपने आप में BJP, दो नेता ऐसे हैं जो हमेशा बोलता हूं, अशोक गहलोत और vasundhara raje.
जी सर। अस जी सर।
जो नई जनरेशन है वो भी जान रही है उन्हीं को। लेकिन जिस तरीके से BJP की सॉरी BJP ने ये स्ट्रेटजी बनाई, देखिए विधानसभा चुनाव से पहले उनको बहुत एक्टिव नहीं रखा पार्टी ने, कई रैलियों में नहीं गई प्रधानमंत्री मोदी की, लेकिन आखिरी में vasundhara raje को आखिरी रैली में सही प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी रैली में vasundhara raje को बुलाया। आप सोचिए, वही मैं कह रहा हूं, स्थानीय नेता भले कुछ भी सोचे, वो नए हैं, नए लोगों को, लेकिन अभी जो वसुंधरा के पास जिस अनुभव, लोगों से बातचीत, वो आज भी वहां आप कोई भी क्षेत्र उठा लीजिए, नौ में से नौ, ठेठ आदिवासियों का हो, ठेठ वो ऐसी सीट हो, वो आज भी वो कुब्बत रखती है कि जाके वहीं जाके उनके गांव में उन महिलाओं के बीच, उन पुरुषों के बीच जाके खड़ी हो जाएंगी, कहेंगी मैं कह रही हूं वोट देना है भाजपा को।
बो, बोलना पड़ा। जी भाषण।
ये वो चेहरा है BJP का जो कहता, कह सकता है खड़े होके कि आप मुझे वोट दीजिए। क्या कर रही है BJP? दरअसल में BJP ये दिखाना चाहती है कि अब वो vasundhara raje से अलग अपनी पैठ, मतलब BJP की एक पहचान कहें।
जी।
अब इसमें वही बात है कि भजनलाल जी के लिए ये है कि वो हमेशा आदर करते हैं, वो मानते हैं, सीनियर नेता हैं, लेकिन अब वो अपनी तरफ से नहीं कह पा रहे हैं कि इनको नहीं लगाइए। अब यही दुविधा समझ में नहीं आ रही कि जब आप स्टार प्रचारकों की लिस्ट में डाल रहे हैं तब फिर आप क्यों। अब आप देखिए मदन Rathore उनके यहाँ, उनकी आखिरी कार्यकाल में मुख्यमंत्री वाले चीफ, डिप्टी चीफ व्हिप थे, उनसे पूछा गया, बोले अरे नहीं उनसे ही पूछ के सारी बातें हो रही हैं।
जी।
मदन Rathore ने भी ये बात कही थी पिछले हफ्ते, बोले उनसे पूछ के और स्ट्रेटजी बनाकर ही होगा।
जी।
अरे तो किस मीटिंग में आ रहे हैं, क्या स्ट्रेटजी सिर्फ फोन और मोबाइल पे वन ऑन वन हो रही है? दूसरी बात, प्रत्याशी भी आप देखिए नहीं उनको बुला रहे हैं या वो टाइम नहीं दे रही हैं। ये BJP में जो स्थित है और जो एक वर्ग मानता है कि वसुंधरा जैसा एडमिनिस्ट्रेशन, वसुंधरा के स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग से जो खुश था, वो फिर इधर उधर हटता है।
जी।
लेकिन जिस तरीके से आपने प्रताप सिंह खचरियावास को सुना, वो समझ गए कि कांग्रेस की जो दो से तीन सीटें हैं जो जाट बाहुल्य और ए,
चार सीटें सर कांग्रेस की।
चार हैं, लेकिन तीन पे जा, ए, जाट बाहुल लोग हैं और वहां पे राजपूत हैं।
जी। अच्छा, ये आपका देवली उनियारा दौसा।
हाँ मैं बता रहा हूं, इसीलिए BJP ने, कांग्रेस ने तो हमला किया क्योंकि राहुल कस्वां वाले केस में देख चुकी थी BJP कि राजेंद्र Rathore बाद में अपना चुनाव हार जा रहे हैं,
जी जी सर। जी।
हारे कि नहीं हारे, और सतीश Poonia वहां सिर्फ ये जिस सीट पे जाएंगे वहां फिर राजपूत वर्सेस ये और Poonia, राजपूत वर्सेस जाट एक बार फिर खड़ा हो जाएगा।
जी जी।
और आपने अपने आप ही बता दिया कि प्रेमचंद बैरवा के लिए आपने जो कहा, वो कहते हैं ना उनको इतना बड़ा पद दिया गया, सब दिया गया, वो सत्ता संभालना अम्बेश जी बड़ी बात होती है। पावर, हर कोई पावर को डाइजेस्ट कर ले ऐसा बड़ा मुश्किल होता है। अब वो अनेकों कारण हो जाएंगे, मैं यहाँ पे राजनीतिक हम लोग चर्चा नहीं, पत्रकार एक असली विश्लेषण है।
जी।
वो BJP के लिए अभी वो सूट नहीं करेंगे। जो आपने कहा ना वो कैमरे से दूर है, हो सकता है, लेकिन आपने ये भी देखा है नेताओं का कि बीमार भी रहते हैं तो फोटो देख के और मांगते हैं ना।
गहलोत जी देखिए ना बिस्तर पड़े थे, लेकिन जब जरूरत लगी उन्होंने खटाखट ट्वीट करना शुरू किया और आते ही देखिए किस तरीके से एक्टिव हो गए। जब
और जब आपने चर्चा लाई दी गहलोत की, ये देखिए आयरनी विडंबना जो कहें,
वो तो कांग्रेस की बात करेंगे तो वसुंधरा जी आ जाएँगे और मतलब BJP की बात करेंगे तो गहलोत जी आ ही जाएँगे।
आप यहाँ पे ये साफ देखिए कि BJP में ये दिख रहा है कि सीनियर नेता नहीं है।
जी।
वहां अशोक गहलोत डीसी बैरवा का नॉमिनेशन कराते हैं तो सचिन पायलट उनको ट्रैक्टर लेके घूमते हैं।
जी। नहीं, पायलट नहीं थे सर उस वक्त, पायलट विदेश में थे, लेकिन वो पहुंचे वहां।
बाद में, बाद में ट्रैक्टर पे लेके गए।
जी। हाँ।
भाई कैसी बात कर दी, दौसा में कमान संभाली है सचिन पायलट ने, छोटी छोटी नुक्कड़ सभाएं की हैं, उसमें एक सभा में उनको लेके गए हैं ट्रैक्टर पे।
जी। हाँ। हाँ। जी।
तो वो बड़ा सीधा सा है, BJP का ही दिया फॉर्मूला है।
नहीं तो अब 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 सर आप अब आपने पायलट और गहलोत
सुनिए, ये BJP का दिया ही फार्मूला है, बटोगे तो कटोगे, एक रहोगे तो नेक रहोगे। आज भी चुनावी मंजर चल रहा है महाराष्ट्र से लेके झारखंड तक, उसमें भी आज पीएम ने यही बोला, हर जगह यही बोला जा रहा है कि बटोगे तो कटोगे।
जी।
लेकिन ये पार्टी के अंदर भी ला, लागू है। अगर पार्टी बी, BJP के लिए इन सात सीटों में भले एक ही सीट थी जो आप कह रहे थे, और जो माहौल दिख रहा था, जैसे ही इंडिया गठबंधन अलग अलग गई है, हम और आप ये मानने को तैयार हैं कि हर सीट पे BJP से ही फाइट है सातों से, और ऐसा कतई नहीं हो सकता कि BJP अपना ये नंबर बढ़ाएगी नहीं।
फाइट है सर।
अब की वो ये वो हम लोग ये चर्चा इसीलिए कर रहे हैं, BJP के पास ये मौका था अपने सारा संगठन के पुराने लोग, चाहे राजेंद्र Rathore हो, सतीश Poonia हो, vasundhara raje हो, इन लोगों का इस्तेमाल होता तो सात में से सेवन जीरो से चौदह ग्यारह का बदला सात जीरो से लिया जा सकता था। लेकिन BJP में दरअसल समस्या वही बड़ी है कि अभी गुटबाजी है। आप देखिए किरोड़ीलाल मीणा जो सात सीटें लोकसभा की जिता रहे थे, अगर विधानसभा में उनमें कन्वर्ट करेंगे ना, पांच सीट भी तो पैंतीस सीट होती, और आज वो दौसा में बंध के रह गए गांव गली में।
जी। नहीं बंद के नहीं सर, आज तो वो कटोरा गले में गमछा हाथ में क, वो कमंडल लेके और कह रहे हैं कि वोट भिक्षामि देह, मतलब मुझे वोट की भिक्षा दीजिए अपने भाई के लिए।
ये यही चुनाव का असली रंग है। इसीलिए ज, जनता चाहे देवतुल्य कह लीजिए, जनता को देवता कह लीजिए, भगवान कह लीजिए, यही वो समय होता है कि ये हाथ जनता किस उंगली से किसका बटन दबाएगी वो नहीं मालूम हो सकता है।
अच्छा सर, मैं मैं बड़ा दो तीन दिन से जो अभी अभी हाल फिलहाल जो प्रचार देख रहा हूँ हनुमान बेनीवाल का और किरोड़ी लाल मीणा का, मेरे जहन में एक चीज़ आ रही है, वो मैं आपसे पूछना चाहता था ऑफ the record, लेकिन ऑन द रिकॉर्ड क्योंकि हमारे दर्शकों को भी समझ में आए।
अगर आपने काम किया है 20 साल 25 साल, फिर आपको इतनी मेहनत क्यों करनी पड़ रही है?
अब मैं फिर अम्बेश तुम्हें यही मैं समझ गया, आपको मैं बता दूं,
आ, आपके पास 20 साल का राजनीति का एक्सपीरियंस है। आप कब, आपसे मैं सवाल करूंगा, आप किताब खोल के नहीं पढ़ेंगे, आप तुरंत बताएंगे।
नहीं नहीं, आप एक चीज जान लीजिए, जितना मतलब मैंने अपनी नज़रों से करीबन बाईस तेईस साल का चुनाव कवर और देखा और उससे पहले जो समझा, आखिरी में वोटर के पास आपको काम जाए जितना कर लीजिए, अगर वोटर आपको डर बैठ गया ना, क्योंकि वो डर उनको ना ना 24 में दिख गया जून में, इसलिए कटोरा नहीं, अब गए ही नहीं, बोले यहां से हार गए अगर जगमोहन मीणा, तो फिर अब क्या मांगूंगा जाके, जिस स्कॉर्पियो को छोड़ के खड़ी करवा दी थी वो अपने आप ऑटोमेटिक खड़ी हो जाएगी।
तो कुछ तो कमी रह गई होगी ना सर। नहीं सर, तो मैं मैं तो ये मैं मैं इसलिए कह रहा था कि देखिए साख तो सचिन पायलट की भी दांव पे लगी है, उन्होंने तो एक सभा करी निकल लिए। अब ये ये दिखाता है कि भाई
ये टेंशन लेने, भाई सचिन को मालूम है, वो राष्ट्रीय महासचिव है पार्टी के अंदर। सुनिए मेरी दो, दो मिनट मुझे बस दीजिए।
जी नहीं, या फिर उनको भरोसा है कि भाई जनता वोट दे ही देगी।
राष्ट्रीय महा जनता देगी वोट की नहीं देगी ये बात की बात है, भरोसे की बात बताता हूं मैं।
जी।
सचिन पायलट को मालूम है महासचिव पद से नहीं हटाए जाएंगे, प्रभारी हैं वहां से नहीं हटाए जा रहे हैं, सीडब्ल्यूसी के मेंबर हैं वहां से नहीं हटाए जा रहे हैं।
जी।
ये हो गई कांग्रेस संगठन की बात। अब आ जाइए आप
BJP
BJP में, और खासतौर से किरोड़ीलाल मीणा, जो अब आप मुझे बताइए कि वो अभी मिनिस्टर हैं कि नहीं है,
इस्तीफा अभी तक पेंडिंग में पड़ा है,
पेंडिंग में पड़ा है, उसमें तुरंत फैसला हो जाना है।
जी।
तो वो उनसे तो सब कुछ और जीत गए, जिता लिया तो कहेंगे देखिए जिस दौसा ने बिल्कुल।
वो तो प्रमोशन मांग रहे हैं मंत्री से, मतलब डिप्टी सीएम का मांग रहे हैं एक तर, एक तरीके से देखा जाए, क्योंकि मंत्री से ऊपर डिप्टी सीएम ही होता है।
अब मुझे अभी लगता नहीं BJP में कोई BJP सेट होके, आप देखिए मैंने कहा था ना अभी नहीं। और सीपी जोशी कब आए कब चले गए कोई मालूम पड़ा?
जी। 2014 से पहले बने और ओ सॉरी चौबीस से पहले तेईस में बने थे। अरे अभी सर
BJP में कब क्या हो जाएगा बिल्कुल क्लियर नहीं है, वहां सब चीज प्री डिसाइडेड है। अब बेनीवाल मजाक उड़ा रहे हैं ना कि वसुंधरा पर्ची खा लेनी चाहिए थी,
हाँ,
किसी को कुछ नहीं मालूम है। और उस आप विजुअल को देखेंगे तो वो खुद चौंक गई कि अरे मतलब वसुंधरा जैसे सीनियर नेता को नहीं पता है
कि किसका नाम है।
तो किरोड़ीलाल मीणा मझे हुए नेता हैं, मालूम है जिता के जब तक नहीं ले जाएंगे, कहीं हफ्ते हफ्ते जीते तो ये भी आएगा कि उपचुनाव था, सरकार आपकी थी, तब आप चुनाव नहीं जीत पाए।
और कांग्रेस के लिए समस्या क्या है, नहीं आ रही है, उस वो लोड अभी ले ही नहीं रही है Rajasthan का।
जी।
अब वहां BJP वाले, मुझे लग नहीं रहा जो ये गोविंद सिंह डोटासरा पर इतना हमला बोल रहे हैं ना, उससे डोटासरा की और कुर्सी मजबूत हो रही। जब विपक्ष चिल्लाए कि इसको हटा दो तो कोई हटाता है क्या?
बिल्कुल नहीं, कांग्रेस तो हटाती है, BJP नहीं हटाती है। कांग्रेस का तो मैंने 2005 से रिकॉर्ड देखा, जब चार चार मंत्रियों पे कोयला घोटाले के आरोप लगे और उसमें वो हुआ तो वहीं से इस्तीफा गिरना शुरू हुआ और वहां से लेकर और शिवराज सिंह पाटिल चार तीन ड्रेस बदली और इस्तीफा हो गए। तो ये कांग्रेस में तो इस्तीफों की लाइन लगी है, विपक्ष ने कहा हो, जनता ने कहा हो तो इस्तीफों की लाइन लगा दी। BJP में फिलहाल मैंने 10 सालों में केंद्र की सरकार रही हो या फिर स्टेट की सरकारों में कभी ऐसा नहीं देखा कुछ भी, बड़े से बड़े बच्चे रौंद भी देते हैं।
मगर वहां
यूपी में तो बच्चे गाड़ी से रौंद भी देते हैं किसानों को, उसके बाद भी इस्तीफा नहीं होता है। ये BJP में ही होता है।
ये अब मतलब उसमें नेता क्यों इस्तीफा देगा भाई?
हाँ, तो वही मैंने कहा सर, ये कांग्रेस में कम से कम ये कल्चर रहा है कि अगर कोई आरोपी रहा है या कुछ रहा है तो उन्होंने इस्तीफा लिया।
और मजे की बात देखिए, अब कोई नहीं बता रहा है चुनाव में, सब अपनी अपनी जात गिनवा रहे हैं, सब अपनी अपने जाति समीकरण देख रहे हैं, कोई नहीं गिनवा रहा है कि ये विकास की योजना, मतलब जनता भाषण नहीं सुनना चाह रही है।
जी। वही तो सर सचिन पायलट ने उस दिन कहा ना कि भाई वो मेरे नाम पे वोट मांग रहे, मेरे पिताजी के नाम पे वोट मांग, सरकार के 11 महीने के कार्यकाल पे वोट मांगे ना।
हाँ, बोले यहां बैठे उनको सबको मालूम है कितनी धोती खींचनी, किसको धक्का देना, किसको गिरा देना है।
<laughs> जी, तो इसीलिए वो शायद सचिन पायलट कॉन्फिडेंस है।
मैं कुल मिला के एक चीज कह सकता हूं कि BJP के लिए अभी गेन करने का समय है, और जो अब अगले पांच दिनों में
देरी तो नहीं कर दी सर वसुंध, मतलब बड़े नेताओं को जी।
अब ये तेईस को मालूम पड़ेगा, लेकिन शायद मुझे भी लग रहा है एक दो सीट यही कहेंगे और बढ़ जाती अगर ऐसा किया होता।
चलिए तो देखिए लोकसभा चुनाव में भी यही था, बहुत कॉन्फिडेंट थी BJP की 25 की 25 हैट्रिक लगाएंगे, लेकिन जब मामला 14 और 11 पे अटक गया तो उसके बाद कई प्रत्याशियों ने कहा कि अगर वसुंधरा जी हमारे यहाँ प्रचार करने आती तो हम जीत जाते। कुछ ने कहा कि भाई राजेंद्र सिंह Rathore और वर्सेज राहुल कस्वां की जो लड़ाई थी उसने कम से कम 5 से 6 सीटों का नुकसान BJP को करा दिया। अब देखिए वही नेता आउट ऑफ फोकस भी हैं, उसमें से कुछ नेता, कुछ नेताओं की डिमांड क्या कुछ होगा ये तो जब 23 तारीख को 23 नवंबर को जब नतीजे आएंगे इन 7 सीटों के, और उसके बाद अगर BJP के साथ कुछ ऊंच नीच हो जाता है जो 10 सालों का एक मिथक रहा है उपचुनाव में, तब फिर देखते हैं किसके किसके बयान आते हैं सामने और क्या क्या निकलता है। बाकी कांग्रेस इतना कॉन्फिडेंट क्यों है जबकि नरेश मीणा के तौर पर, जबकि नरेश मीणा जो है ताल ठोक के खड़े हुए हैं।
इसका भी नतीजा तेईस ही को मालूम पड़ेगा।
आ, देखते हैं कि क्या कुछ होता है तेईस तारीख को, किसके पाले में कौन सी गेंद जाती है, जीत की हार की, और उसके बाद किसके ऊपर ठीकरा फूटता है। तो ये सब देखना बहुत दिलचस्प होगा। बाकी TV9 Rajasthan के साथ बने रहिए, क्योंकि बात सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं हो रही है। अभी चुनाव हुए नहीं है और अभी नेताओं के बयान ख़त्म नहीं हुए हैं, अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके सामने लानी है। तो TV9 Rajasthan को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी उपचुनाव और उपचुनाव के बीच में जो बाजीगरी जादूगरी है वो देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बाकी TV9 Rajasthan के बाकी खबरों के लिए देखते रहिए TV9 Rajasthan. बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।